Brought to you by 5paisa.com. Investing made easy and rewarding. Download the app now.
नमस्कार, आप देख रहे हैं biz tak, मैं हूं रजत देवगन। न्यू एज कंपनीज, ये बजिंग वर्ड है मार्केट में, लेकिन आखिरकार ये न्यू एज कंपनीज है क्या? देखिए, कुछ ऐसी कंपनीज जिनका बिजनेस मॉडल लेटेस्ट टेक्नोलॉजी की मदद से बनाया गया है, परंपरागत तरीकों से बिल्कुल ये बिजनेस रन नहीं करते। और सबसे बड़ी बात, क्योंकि लोगों का लाइफस्टाइल तेजी से बदल रहा है, तो इस बिजनेस, इस सर्विस की ज़रूरत सभी को पड़ रही है और इसके कारण यह है बहुत ज़्यादा फेमस। हाल फिलहाल में ऐसी बहुत सारी कंपनियां लिस्ट हुई हैं, लेकिन उनका हाल देख लीजिए बाजार में इस माहौल में क्या देखने को मिल रहा है। ये हम अपने आप, आपको टेबल के जरिए समझाते हैं कि इनका हाल क्या है शेयरों का। तो सबसे पहले आप ये देखिए, पहले कॉलम में शेयर्स, जैसे कि car trade, Paytm, Zomato, PB fintech यानी कि policy bazaar, Fino payments, Nykaa, Latent View, RateGain, Map My India, ये है न्यू एज कंपनीज। दूसरे कॉलम में पाएंगे आप हाई, यानी कि आज तक शेयर ने उच्चतम स्तर क्या छुआ लिस्टिंग के बाद से अब तक। तीसरे कॉलम में पाएंगे मौजूदा भाव को। अब चौथा कॉलम, यह है काम का, क्योंकि मौजूदा जो लेवल है वो हाई से कितना ज्यादा नीचे है। तो आप ये देखिए कि कार ट्रेड आज तक का उच्चतम स्तर है 1618 का, अपने उच्चतम स्तर से 60% टूट चुका है। Paytm का शेयर 1955 आज तक का उच्चतम स्तर और अपने उच्चतम स्तर से लगभग 54% नीचे है। जोमैटो का शेयर अपने उच्चतम स्तर से 47.5% नीचे है। पीबी फिनटेक यानी कि पॉलिसी बाजार अपने उच्चतम स्तर से 47% टूट चुका है। फिनो पेमेंट्स बैंक 37% नीचे हायर लेवल से। नायका का शेयर जो कि बहुत बढ़िया लिस्टिंग हुई थी, लेकिन अब अपने उच्चतम स्तर से 36% करेक्ट हो चुका है। लेटेंट व्यू एनालिटिक्स यहां पर बत्तीस फीसदी, साढ़े बत्तीस परसेंट का फॉल है हायर लेवल से। और रेट गेन ये भी 29% गिर चुका है हायर लेवल से। और मैप माई इंडिया में करेक्शन आया है तो 23% का आया है हायर लेवल से। इससे अगला कॉलम है इशू प्राइस। अगर आपको ये शेयर अलॉट हुए होते तो हम ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या ये शेयर्स का दाम आपके इशू प्राइस से ऊपर है कि नहीं, यानी कि आपका असल जो है वो बाजार में अभी तक बचा हुआ है कि नहीं। तो उसमें आप ये पाएंगे कि कार ट्रेड, Paytm, इसके अलावा पीबी फिनटेक, फिनो पेमेंट्स और रेट गेन, ये तमाम कंपनियां जो हैं वो अपने इशू प्राइस से भी नीचे कोट कर रही हैं, यानी कि निवेशकों को भारी घाटा उठाना पड़ रहा है। कार ट्रेड का शेयर अपने इशू प्राइस से जो कि 1618 का था वही हाई है आज तक का और 60% नीचे है। Paytm का शेयर इशू प्राइस 2150 का कंपनी ने कोट किया था, मौजूदा भाव है 906, ताबड़तोड़ बिकवाली, 58% नीचे है Paytm का शेयर अपने इशू प्राइस से। निवेशकों को 60% के लगभग का घाटा उठाना पड़ रहा है इन दोनों ही शेयर्स में। अपने इशू प्राइस में किसी को अगर इनको अलॉट भी हो, हो गए होते तो घाटा ही घाटा देखने को मिल रहा है फिलहाल के सेटअप के हिसाब से। तो पीबी फिनटेक लगभग 21 परसेंट नीचे है इशू प्राइस से और फिनो पेमेंट्स बैंक साढ़े छत्तीस परसेंट नीचे है। रेट गेन एक और शेयर जो लगभग पौने तेरह परसेंट के आसपास का गोता लगा गया है इशू प्राइस से। अब कुछ ऐसी कंपनियां जो अपने इशू प्राइस से ऊपर हैं, यानी कि निवेशकों की रकम अभी तक तो बची हुई है जो उन्होंने असल लगाया था, उसमें जोमैटो शामिल है। इशू प्राइस था छिहत्तर, फिलहाल 89 के आसपास कोट कर रहा है, तो लगभग सत्रह परसेंट का इशू प्राइस से गेन। नाइका का शेयर है छियालीस परसेंट ऊपर इशू प्राइस से और लेटेंट व्यू एनालिटिक्स कमाल की लिस्टिंग और अब तक भी लगभग एक सौ अट्ठावन परसेंट का रिटर्न डिलीवर कर रहा है। इशू प्राइस था 197 और अभी कोट कर रहा है 509 के लेवल पे। मैप माई India बयालीस फीसदी ऊपर है अपने इशू प्राइस से। अच्छा, तो ये दिक्कत आ क्यों रही है, इतनी बड़ी समस्या क्या बन गई न्यू एज कंपनीज में, ये भी जानना जरूरी है। देखिए, वैल्यूएशन कंसर्न्स तो है ही, बहुत महंगे वैल्यूएशंस, और कई कंपनियां तो ऐसी वैल्यूएशंस पे लिस्ट हो गई जिनको एनालिस्ट कम्युनिटी ने बिल्कुल ही नकार दिया कि भैया ये क्या वैल्यूएशंस मिल रही हैं इन कंपनियों को, क्योंकि जो पुराने बिजनेस मॉडल्स थे वो बिल्कुल ऐसी वैल्यूएशंस एंजॉय नहीं करते और इनकी तो वैल्यूएशंस आसमान छू रही थी, स्काई रॉकेट वैल्यूएशंस कहते हैं, ऐसी वैल्यूएशंस पे कोट हो गए। कई कंपनियां ऊपर से मुसीबत यह है कि घाटे में हैं, और देखिए बातों से काम नहीं चलता, अगर आपके नंबर्स ठीक नहीं आए, क्वार्टरली बेसिस पे ट्रैक होंगी अब ये कंपनियां, तो बातों से काम नहीं चलेगा, नंबर्स डिलीवर करने पड़ेंगे, नंबर खराब आ गए तो ज़बरदस्त पिटाई होगी। ग्लोबल बाजार में, बाज़ारों में इस समय चिंता का माहौल है और ख़ास तौर से जिस तरीके से महंगे वैल्यूएशंस वाली कंपनियों की पिटाई हो रही है तो वो उसमें ये कंपनियां भी शामिल हैं। ये अगर आप ग्लोबल सेटअप भी देखेंगे तो टेक्नोलॉजी शेयर्स में बहुत ज़्यादा बिकवाली देखने को मिल रही है, उसका असर भी देखने को मिल रहा है। अब सबसे बड़ी बात, रिपोर्ट कार्ड, नंबर्स कैसे डिलीवर हो रहे हैं, तो कुछ फैंसी शेयर्स के नाम आपको बताते हैं, जैसे कि Paytm, 197 कम्युनिकेशंस इनकी पेरेंट कंपनी है और इसके रिजल्ट्स क्वार्टर थ्री के आप देखिए, जो घाटे की फिगर है क्वार्टर थ्री में वो चार सौ तिहत्तर पॉइंट पाँच करोड़ से बढ़कर सात सौ अठहत्तर पॉइंट पाँच करोड़ पहुंच गई तिमाही आधार पर। अब Paytm पे सबसे बुरा जो असर पड़ रहा है वो है मैक्वेरी की रिपोर्ट का। राहु काल चल रहा है Paytm का, ऐसा लग रहा है मैक्वेरी जब भी रिपोर्ट देता है तो इतनी खतरनाक रिपोर्ट देता है कि शेयर की हो जाती है धुलाई। मैक्वेरी, आपको याद होगा, जैसे ही Paytm लिस्ट होने वाला था उससे ठीक पहले इन्होंने लक्ष्य दे दिया Paytm पे बारह सौ रुपये का। निवेशक इतने नर्वस हो गए कि बिल्कुल ही खराब लिस्टिंग Paytm की देखने को मिली थी और उसके बाद से अब तक शेयर का संभलना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है। अच्छा, मुसीबत यह है कि मैक्वेरी ने पहले बारह सौ का लक्ष्य दिया, उसके बाद थोड़े दिनों बाद उसको नौ सौ रुपये का लक्ष्य दे दिया एक और रिपोर्ट निकाल के, और अब जो हाल की रिपोर्ट है उसमें उसका लक्ष्य है सात सौ, शेयर चल रहा है नौ सौ। तो आप समझ समझ सकते हैं कितनी भारी बिकवाली ऑलरेडी Paytm के शेयर में हम देख चुके हैं और रिपोर्ट मैक्वेरी की है अंडर परफॉर्म की। हालांकि गोल्डमैन सैक्स ने इस पर अपग्रेड कर दिया है Paytm को, बाय की रेटिंग दे दी है एक हज़ार चार सौ।
की, लेकिन मैक्वेरी की रिपोर्ट जैसी आती है वैसे निवेशक हो जाते हैं नर्वस। आप देख रहे हैं न्यू एज कंपनीज पे स्पेशल रिपोर्ट, लेकिन biztak ऐप यूजर्स के लिए फाइव पैसा लेकर आया है एक स्पेशल ऑफर। डाउनलोड कीजिए फाइव पैसा ऐप, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, टाइप कीजिए coupon code L T one fifty और पाएं एक्साइटिंग ऑफर्स। तो देर मत कीजिए, अपनी इन्वेस्टमेंट जर्नी यानी कि इक्विटीज, mutual funds और आईपीओ में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कीजिए फाइव पैसा ऐप के जरिए। एक और share Zomato, food delivery business model, और यहाँ पर आपको रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस और ग्रॉस ऑर्डर वैल्यू बढ़ी हुई नजर आएगी, लेकिन घाटा पोस्ट कर दिया कंपनी ने। सड़सठ पॉइंट दो करोड़ रुपए का घाटा है, जो कि घटा है दो सौ, तीन सौ बावन पॉइंट छः करोड़ से घटा है सालाना आधार पर। लेकिन इसमें कैच है कि एक मुश्त मुनाफा जो कंपनी ने पोस्ट किया था, वन टाइम गेन जिसे हम कहते हैं, तीन सौ पंद्रह पॉइंट आठ करोड़ का, वो इसलिए क्योंकि इन्होंने अपने स्पोर्ट्स प्लेटफॉर्म, अ, फिट्सो में हिस्सेदारी बेची थी, उसका असर देखने को मिला। लेकिन कई ब्रोकिंग हाउसेज ने बाय रेटिंग और आउट परफॉर्म रेटिंग को बरकरार रखा है, लेकिन जो टारगेट्स हैं वो घटा दिए और तगड़े तरीके से घटाए हैं जोमैटो में, जिसका असर शेयर झेल रहा है। हाल फिलहाल में तगड़ी पिटाई हो चुकी है। मिसाल के तौर पे जेफरीज बाय रेटिंग है, लक्ष्य ये दे रहे हैं 175 से घटाकर सीधा 120 जोमैटो का। क्रेडिट स्विस आउट परफॉर्म की रेटिंग है, लक्ष्य एक सौ पचासी से घटाकर 120 कर दिया, तो सोच सकते हैं जोमैटो की पिटाई होनी तो तय थी। नायका बहुत बढ़िया लिस्टिंग थी, लेकिन अब जो मुनाफे की फिगर आई है वो अट्ठावन परसेंट घटकर आई है सालाना आधार पर, अट्ठावन परसेंट घटकर उनतीस करोड़ का मुनाफा कंपनी पोस्ट कर पाई है। देखते हैं अब आगे परफॉर्मेंस कैसी होती है, लेकिन बहुत रिच वैल्यूएशंस पे एक कंपनी जो है वो लिस्ट हुई थी। अब इसी को थोड़ा और कंगाले तो टेबल के जरिए समझिए आप कि जो बाकी के बिजनेसेस हैं ये कैसा परफॉर्म कर रहे हैं तिमाही दर तिमाही आधार पर और सालाना आधार पर। पहले खाने में आप पाएंगे कंपनी का नाम, फिर जो हाल की तिमाही बीती है उसकी परफॉर्मेंस, मुनाफे या घाटे की फिगर, उसके बाद quarter two F I twenty two यानी कि बीती तिमाही सितंबर तिमाही जिसे हम कहते हैं उसकी फिगर, और quarter three F I twenty one पिछले साल क्वार्टर थ्री में क्या नतीजे पेश किए थे कंपनी ने, मुनाफे या घाटे की फिगर। उसमें कार ट्रेड बुरा हाल है, साढ़े अठारह करोड़ का मुनाफा बीती तिमाही में पेश किया, जो कि अगर पिछले साल से कंपेयर करेंगे तो चौबीस करोड़ के मुकाबले साढ़े अठारह करोड़ का घाटा। इसके अलावा Paytm बुरे हाल हैं, पाँच सौ पैंतीस करोड़ का घाटा बढ़कर हो गया है सात सौ अठहत्तर करोड़। तो आप सोच सकते हैं, और इसको आप देखिए बीती तिमाही में भी चार सौ तिहत्तर करोड़ का घाटा था, अब है सात सौ अठहत्तर करोड़ का घाटा। जोमैटो यहाँ पर सड़सठ करोड़ का घाटा आपको जरूर नजर आएगा, लेकिन हम बता चुके हैं कि वन टाइम गेन की फिगर भी इसमें एडजस्ट करनी होगी, और पिछली दो तिमाही में तो भारी घाटा देखने को मिला था। पीबी फिनटेक यानी कि पॉलिसी बाजार घाटा बढ़ा है और बहुत ज़्यादा बढ़ा है, साढ़े उन्नीस करोड़ से बढ़कर सीधा दो सौ अट्ठानवे करोड़ का घाटा सालाना आधार पर, और क्वार्टरली बेसिस पे भी बढ़ा है। रेट गेन थोड़ी मुनाफे की फिगर आई है साढ़े आठ लाख की, लेकिन उतने एक्साइटिंग अभी तक फिगर्स नहीं आ पाए हैं। साढ़े ग्यारह करोड़ का घाटा था quarter three F Y twenty one में, और quarter two F Y twenty two में लगभग दो करोड़ के आसपास का घाटा था कंपनी को। नीचे की जो चार कंपनीज हैं ये हैं मुनाफे वाली कंपनीज, और ये एक सरप्राइज एलिमेंट है क्योंकि नई टेक्नोलॉजी से जुड़ी हुई कंपनी है, न्यू एज बिजनेसेस हैं और मुनाफे में हैं, तो बाजार इनको लेकर एक्साइटिंग एक्साइटेड है। जिसमें लेटेंट व्यू एनालिटिक्स तगड़ी लिस्टिंग इसीलिए हुई थी क्योंकि मुनाफे वाली कंपनी थी और इसने नतीजे जो इस बार पेश किए हैं वो भी शानदार हैं। पचास करोड़ का मुनाफा कंपनी ने दर्ज कर दिया quarter three F Y twenty two बीती तिमाही में, जो कि सालाना आधार पर बढ़ा है।
साढ़े बाईस करोड़ से बढ़कर पचास करोड़। फिनो पेमेंट्स बैंक साढ़े छः करोड़ से बढ़कर चौदह करोड़ का मुनाफा कंपनी ने दर्ज किया। मैप माई इंडिया बहुत कमाल का बिजनेस मॉडल है और ये मोनोपोली बिजनेस वाली जो कंपनी है ये बाज़ार को बहुत पसंद आती है अक्सर, पर इनका जो मुनाफा है वो थोड़ा रिड्यूस ज़रूर हुआ है, लेकिन फिर भी साढ़े अठारह करोड़ का मुनाफा बीती तिमाही में कंपनी ने पोस्ट कर दिया। नायका सिक्सटी नाइन करोड़ के मुकाबले ट्वेंटी नाइन करोड़ का मुनाफा कंपनी ने पेश किया है, तो इसमें थोड़ा डेंट ज़रूर पड़ा है मुनाफे की फिगर में, लेकिन क्वार्टरली बेसिस पे देखेंगे तो इसके फिगर 29 करोड़ वर्सेस 1.2 करोड़ आपको दिखाई देंगे। और आप देख सकते हैं कि इसमें Nykaa, map my India, latent view analytics, यही कुछ ऐसी कंपनियां हैं जो अपनी बढ़त को यानी कि इशू प्राइस से ऊपर कोट कर रही हैं अभी, और अच्छे खासे ऊपर लेवल्स पे कोट कर रही हैं। ऊपर से करेक्शन ज़रूर आ चुके हैं, लेकिन हाँ इशू प्राइस से तो ऊपर ही हैं, तो इनको लेकर बाजार एक्साइटेड है। अब दिक्कतें क्या, दिक्कतें क्या आ सकती हैं आने वाले समय में? देखिए ऑलरेडी हम बता चुके हैं कि न्यू एज बिजनेसेस की परफॉर्मेंस अब आप सबको एक ही तराजू में नहीं तोल सकते, अलग-अलग करके देखना होगा। कुछ कंपनियां बेहतर परफॉर्म कर रही हैं, कुछ कंपनियां नहीं परफॉर्म कर रही हैं। रिजल्ट्स के माध्यम से हमने आपको समझाने की कोशिश की। अब आने वाले आईपीओ पे असर, इसका असर देखने को मिलेगा। जैसे कि मोबीक्विक पहले ही अपनी आईपीओ की योजना को टाल चुका है। पिछले साल इनको आईपीओ लेके आना था, नहीं ला पाए। Paytm की लिस्टिंग हो गई थी बहुत ख़राब और मोबीक्विक ने फटाफट से अपने आईपीओ की को टाल दिया। इसके अलावा अब ओयो आईपीओ लाने की तैयारी में और बाजार में अटकलें पहले ही लगनी शुरू होगी कि जो वैल्यूएशंस ओयो पहले एंजॉय करता था अब उसको उतनी वैल्यूएशन मिलेगी नहीं और हो सकता है आईपीओ का साइज 20% से ज़्यादा मात्रा में कट करना पड़े, तो ये दिक्कतें होंगी। अब देखना होगा कि ये बिजनेसेस कैसे परफॉर्म करते हैं, लेकिन अभी तक तो ये कह सकते हैं कि नाम बड़े और दर्शन छोटे।